Hello readers, welcome to my channel. Today I explain you poem I Know Why the Caged Bird Sings by Maya Angelou. Uh, मुझे पता है कि caged bird, caged bird होती है जो पिंजरे में बंद बर्ड होती है, वो क्यों गाती है। Maya Angelou was an American poet and writer. She was born on 4th April 1928 in Saint Louis, Missouri. Maya Angelou एक अमेरिकन पोइट और राइटर हैं और उनका जन्म 4 अप्रैल 1928 में सेंट लुइस मिसोरी में हुआ था। She won the Pulitzer for her volume of poetry Just Give Me a Drink of Water Before I Die. और उनको अपनी एक पोइट्री की वॉल्यूम जिसका नाम Just Give Me a Drink, Just Give Me a Drink of Water Before I Die है, उसके लिए पुलित्जर अवार्ड मिला था। Pulitzer award is American award जो कि जर्नलिस्ट राइटिंग फील्ड में दिया जाता है। This poem is an extract taken from that volume. और ये जो पोएम है ये उसी में से, उसी वॉल्यूम में से कुछ पार्ट लिया गया है। And in this poem we read about two types of birds. इस पोएम में हम दो तरह की बर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे। First one is caged bird. Caged bird होती है जो कि पिंजरे में बंद बर्ड होती है, जो अपनी बिल्कुल पिंजरे में, एक छोटे से पिंजरे में बंद होती है, तो वो ना अपनी मर्जी का कुछ भी नहीं कर सकती, ना अपने पंख फैला सकती, ना वो कूद सकती, बस वो कर सकती है तो सिर्फ गा सकती है। और एक सेकेंड टाइप ऑफ बर्ड है फ्री बर्ड, जो कि आजाद है, वो कहीं भी अपनी मर्जी से आ जा सकती है, अपनी मर्जी का काम कर सकती है और उसे किसी तरह की कोई रोक टोक नहीं है। And these two types of birds personify white Americans and black Americans. जो caged bird है वो ब्लैक अमेरिकन्स के लिए यूज करी गई है और जो फ्री बर्ड है वो व्हाइट अमेरिकन्स के लिए यूज करी गई है। The free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wings in the orange sun rays and dares to claim the sky. इस पैरा में फ्री बर्ड के बारे में बात हो रही है। डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम होता है पानी के बहाव के साथ, और करंट होता है, current means any type of water stream, पानी का कोई भी स्रोत। तो जो फ्री बर्ड होती है वो छलांग लगाती है हवा के साथ और पानी के बहाव के साथ वो तैरती है जब तक वो करंट एंड नहीं हो जाता, मीन्स वो वाटर स्ट्रीम खत्म नहीं हो जाती, और फिर अपने वो पंखों को डुबोती है सूरज की रोशनी में और साथ में आसमान पर अपना दावा करने का वो हौसला रखती है। मीन्स कि वो समझती है कि जो स्काई है वो सिर्फ उसका है। But a bird that chokes down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. लेकिन जो एक caged bird होती है, जो कि पिंजरे में, छोटे से पिंजरे में बंद बर्ड होती है, वो गुस्से में होती है, वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड होती है, और जो उसके गुस्से की जो सलाखें हैं, जो एक तरह से पिंजरा है उसका, उससे बाहर वो बहुत मुश्किल से देख पाती है। मीन्स वो बाहर की जो दुनिया है वो उसे उसके बारे में कुछ नहीं पता होता है। और जो उसके विंग्स हैं वो क्लिप्ड, क्लिप्ड मीन्स वैसे जनरली कटा हुआ होता है, लेकिन यहाँ पर उसके पंख कटे हुए नहीं हैं, लेकिन जब वो अपने पंख नहीं फैला सकती इसीलिए यहाँ पर वर्ड क्लिप्ड यूज करा गया है। उसके विंग्स क्लिप्ड हैं and his feet are tied, और उसके पैर बंधे हुए हैं। वैसे बंधे हुए नहीं हैं मीन्स वो जब उछल नहीं सकती तो मीन्स वो एक तरह से जब आप अपने पंख नहीं फैला सकती, अपने पैर उछाल नहीं सकती, तो इसीलिए उसके विंग्स क्लिप्ड हैं एंड फीट टाइड हैं। So he opens his throat to sing, तो वो सिर्फ अपनी मर्जी से गा सकती है, इसीलिए वो अपना ग-, अपना मुंह खोलती है गाने के लिए। The caged bird sings with fearful trill of the things unknown but longed for still, and the tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. और जो caged bird की आवाज होती है उसमें डर होता है, कंपन होती है ऐसी चीजों के लिए जिस चीज, जिन चीजों के बारे में उसे पता ही नहीं है, मीन्स बाहर की दुनिया के बारे में उसे कुछ नहीं पता, फिर भी वो आजादी चाहती है और जो उसकी आवाज है वो दूर कहीं पहाड़ों तक जाती है क्योंकि वो अपनी आजादी के लिए गा रही है। जो उसकी आवाज है वो आजादी के लिए, फ्रीडम के लिए है। The free bird thinks of another breeze and the trade wind soft through the sighing trees and the fat worms waiting on a dawn bright lawn and he names the sky his own. Sighing trees, sighing trees होते हैं जब हवा पेड़ों पर से गुजरती है तो उसमें से एक साउंड प्रोड्यूस होती है, उसे ही साइंग ट्रीज कहा गया है। तो जो फ्री बर्ड होती है, आजाद बर्ड होती है, वो अपने किसी और मौज मस्ती के बारे में, कहीं और हवा में उड़ने के बारे में सोचती है और ट्रेड विंड के बारे में सोचती है। ट्रेड विंड जो ईस्ट टू वेस्ट हवा बहती है उसे ट्रेड विंड कहते हैं, जो कि ट्रेड विंड्स पेड़ों को भी हिला देती है। And the fat worms waiting on a dawn bright lawn, और जो फैट वॉर्म्स मीन्स बर्ड का जो खाना होता है वो वॉर्म्स ही होते हैं, तो मीन्स जो अच्छे वॉर्म्स होते हैं वो उसका इंतजार कर रहे होते हैं सुबह सुबह, और वो स्काई को अपना नाम देती है, मीन्स कि वो आसमान को अपना कहती है कि आसमान उसका है। But a caged bird stands on the grave of dreams, his shadow shout, shouts on a nightmare scream, his wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. लेकिन जो caged bird होती है वो बस सपने देखती रहती है, सपने देखती है वो अपनी आजादी के, बाहर जाने के, लेकिन उसके सपने पूरे नहीं होते हैं और जो उसकी परछाई है वो भी डरावने सपने देकर चिल्ला उठती है और उसके विंग्स क्लिप्ड हैं, उसके फीट टाइड हैं, तो इसीलिए वो बस गाती है।
The caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longed for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. और ये पैराग्राफ रिपीट है कि caged bird की जो आवाज है उसमें डर होता है, एक कंपन शेकिंग वॉइस होती है ऐसी चीजों के लिए जो उसे पता ही नहीं है, लेकिन फिर भी वो आजादी चाहती है और जो उसकी आवाज है वो दूर कहीं पहाड़ों तक जाती है, क्योंकि वो जो caged bird होती है वो अपनी आजादी के लिए गा रही होती है। सो आई होप आपको ये पोएम समझ में आई होगी। और इस पोएम में जो वाइट अमेरिकन्स हैं, they are denoted by free bird. जैसे एक फ्री बर्ड अपनी मर्जी का कुछ भी कर सकती है, इसी तरह उस टाइम की पोएट के टाइम की सोशल कंडीशन ऐसे ही थी, वहां पर आसपास उनके इसी तरह की कंडीशन थी कि वाइट अमेरिकन्स अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते थे और उन्हें पूरी फ्रीडम थी। वेयर एज जो ब्लैक अफ्रीकन अमेरिकन्स थे एक जैसे caged bird थी उसकी तरह बस फ्रस्ट्रेटेड थे, गुस्से में थे और सिर्फ फ्रीडम चाहते थे। And I hope you understand this poem and don't forget to like, share and subscribe the channel. Okay, thank you, bye bye.